क्रीम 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 रिम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम्रेम प्रसन्न वर्दो भवा प्रसन्न वर्दो भवा सिद्ध सादक परिवार के इस चानेल में आपको स्वागत है चानेल में गूप्त गूप्त दुरलब साधनाएं चल रहे हैं जानने योग्यों बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं साथी साथ सक्तिशाली से अतितिवर सक्तिशाली टोटके भी दिये जा रहे हैं तो आज के इस साधनावले कड़ी में हम पूर्ण चर्चा करेंगे तथा पूर्ण साधना विधान देंगे व्यापार उन्नती हेतु महालच्मी प्रयोग के विशे में ताकि आगे चल कर आप यह दिव्य और तिक्षन फल दाई प्रयोग को संपन कर सकें और इसमें से उत्पन होने वाले लाब को प्राप्त कर सकें आप जानते हैं यदि व्यापार करना चाहते हैं किन्तु व्यापार में सफलता नहीं मिल रही है अनेक बार बाधाय आ रही है या सुरू करने से बाद घाटे में काम बंद करना पड़ता हो उस समय इस प्रयोक को अवस्य आपको संपन करना चाहिए क्योंकि आज जो ब्यापार में मंदी की स्थिती है अधिक कमपिटीशन है उस तिती में प्रयत्न के साथ साथ साधना भी कवस्य करनी चाहिए जिससे कि आपको देवकृपा प्राप्थ हो और देवकृपा से कोई बाधा नहीं आए और सफलता आपके हाथ लगे आपको चाहिए कि इस साधना को संपन करने से पूर्ब आप स्नान आधिक संपन करें और सफेद आशन पर पूर्ब या उत्तर दिशा की और मुख करके बैठें सामने दिपक तथा अगर्वती जला लें किसी प्लेट या थाली पर कुमकुम से स्वस्तिक बनाएं अब स्वस्तिक के उपर सिध कनक धरा यंत्र को स्तापित करें और उसमें स्नान के लिए गंगा जल का छींटा मारें अब छींटे मारने के पस्चात उसको फिर से पोछ लें कुमकुम से चार कोनों में तिलक करें मध्य में भी एक तिलक करें और अपने मस्तक पर उसी तिलक को लगा लें। अब उसके बाद धूप दीप और अक्सेद से पूजन करने के पस्चाद कमल गट्टे की माला से जो दीब्र व्यापार उन्नती मंत्र देने जा रहे हैं। कमल गट्टे के ही माला से उस मंत्र का ग्यारा माला आप मंत्र जाप करें। मंत्र जाप के बाद यंत्र को अपने घर में या फेक्टरी या धुकान में स्तापीत कर दें। अब उसके प्रती दिन धूप दीप दिखाएं सेस सामगरियों को जल में प्रवाइद कर दें। इस मंत्र का नियमित रूप से अगर आप एक माला जाप करते हैं तो उचित है क्योंकि कनकधारा साधना लच्मी जी की स्रेष्ट तमसाधना मानी गई है। अब यह साधना को आप संपन करने के पस्चात आप देखेंगे अगर आप व्यापार शुरू नहीं कर पा रहे हैं। आप तीब्रगती से सुरू करेंगे अगर आपका व्यापार मंदी के अंदर जा रहा है व्यापार सफल नहीं हो रहा है तो तीब्रगती से आपका व्यापार में सफलता आपको मिलने लगेंगे यह निश्चित है इसमें संचय का कोई स्तान नहीं है। आज के लिए इतना है था जिनको यह साधना प्रयोग संपन करना हो। वो हमारा इमेल आईडी दिया हुआ है वो हमसे संपर करें उनका पूर्ण मार्ग दर्शन कर दिया जाएगा तथा साधना में प्रयोग में आने वाले जो सिद्ध सामगरियां है उनको भी उनके पास पहुंचा दिया जागा उसमें कोई दिक्कत नहीं है चानेल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे कहे हुए बातों का दिये हुए मंत्रों का सनमान भी बना रहे आज के ले इतना आय था ओम क्रीम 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 रिम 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 हुम हम दक्सिना कालिके क्रीम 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 रिम रिम हुम हम स्वाहा मा दक्सिना कालिके नम प्रसन्न बरदो भवा प्रसन्न बरदो भवा प्रसन्न बरदो भवा जै सिद्ध साधक परिवार